दोस्तों अगर आप लोग एक यूट्यूबर हैं तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि अगर आप अपने यूट्यूब के चैनल पे shorts वीडियो अपलोड करते हैं तो यूट्यूब की तरफ से हर महीने कुछ चुनिंदा यूट्यूबर्स के चैनल पे shorts Fund बोनस दिया जाता है, यानी कुछ पैसों का, कुछ डॉलर का यूट्यूब की तरफ से गिफ्ट दिया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स आपको एक चीज़ जान के हैरानी होगी, आजकल बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो अपने यूट्यूब के चैनल पे shorts वीडियो अपलोड करते हैं और उनके यूट्यूब के वीडियो पे बहुत कम व्यूज आते हैं, जैसे कि 50 व्यूज, 100 व्यूज, 200, 300, 500 व्यूज आ रहे हैं और उनको भी YouTube shorts Fund मिल जा रहा है। तो फ्रेंड्स इस चीज़ को देख करके आपके भी दिमाग में कहीं ना कहीं एक सवाल ज़रूर आता होगा कि मैं भी तो अपने यूट्यूब के चैनल पर shorts वीडियो अपलोड करता हूं तो मुझे YouTube shorts Fund क्यों नहीं मिल रहा है, और अगर मिलेगा तो कब मिलेगा, कैसे मिलेगा और इसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को ध्यान से एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube shorts fund का बोनस पाने के लिए, यानी YouTube shorts fund का जो पैसा है, जो डॉलर है, उसको प्राप्त करने के लिए आपके यूट्यूब के चैनल पे क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे मिलेगी हर खबर टंके की चोट पर। दोस्तों इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे कि YouTube shorts fund का बोनस पाने के लिए आपके YouTube के चैनल पे क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। और मैं इधर-उधर की बातें आपको नहीं बताऊंगा, बल्कि YouTube की पॉलिसी में इस बारे में क्या लिखा है, YouTube shorts fund का बोनस किसको मिलेगा, वो चीज़ें मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा और उसको अपने तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट देखने को मिल रही होगी। मैं आ चुका हूँ YouTube shorts fund के यहाँ पे YouTube के हेल्प डेस्क में, और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, YouTube shorts fund दस हज़ार दस करोड़ डॉलर का यहाँ पे एक फंड है। यह उन क्रिएटर्स को इनाम देने के लिए बनाया गया है जो क्रिएटिव और ओरिजिनल shorts बनाकर यूट्यूब कम्युनिटी को बेहतर कंटेंट देते हैं। हम हर महीने ऐसे हजारों क्रिएटर्स से संपर्क करेंगे जो shorts बोनस से जुड़ी शर्तों को पूरा करते हैं। इन क्रिएटर्स को फंड में बोनस दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों नीचे आते हैं और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, YouTube shorts fund bonus पाने के लिए जरूरी शर्तें पूरी करने के लिए, यानी क्या-क्या आपको रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या-क्या एलिजिबिलिटी आपके चैनल पे होना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों 6-7 आपको रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना है। सबसे पहली रिक्वायरमेंट, सबसे पहले यहाँ पे ध्यान से देखना क्या लिखा हुआ है, जरूरी है कि चैनल पर पिछले 180 दिनों में जरूरी शर्तों पूरी करने वाला कम से कम एक shorts वीडियो अपलोड किया हो, गया हो। यानी फ्रेंड्स आपको 180 दिन के अंदर पहले कोई भी एक शॉर्ट की वीडियो अपलोड की गई होनी चाहिए आपके यूट्यूब चैनल पे, यानी 6 महीने के अंदर आपके यूट्यूब चैनल पे कोई ना कोई एक shorts वीडियो अपलोड की हुई होनी चाहिए।
दूसरी कंडीशन, चैनल को यूट्यूब कम्युनिटी के दिशा निर्देशों, कॉपीराइट नियमों और कमाई करने वाली जुड़ी नीतियों का पालन करना होगा। ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि सभी यूट्यूब की पॉलिसी को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तीसरी कंडीशन, ऐसे चैनलों को बोनस नहीं मिलेगा जो किसी तीसरे पक्ष के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के वाटर मार्क या लोगो वाले वीडियो या किसी अन्य क्रिएटर्स के बनाए हुए वीडियो अपलोड करते हैं। इनमें से वो चैनल भी आते हैं जो खुद के ओरिजिनल वीडियो को अपलोड नहीं करते, जैसे कि फिल्मों या टीवी शो से ली गई क्लिप को बिना बदलाव किए अपलोड करने वाले चैनल। जैसे कि फ्रेंड्स मान लीजिए अगर आप किसी वीडियो का इमेज उसमें वाटर मार्क है उसको आप अपलोड करते हैं, या किसी फोटो का उसको वीडियो बना के आप शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं, या फ्रेंड्स ऐसा किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप उसकी शॉर्ट वीडियो को डाउनलोड करके अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देते हैं, जैसे कि Instagram, Facebook की। या दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि जैसे कि मान लीजिए अगर आपने अपने यूट्यूब चैनल पे दूसरे का कंटेंट डाउनलोड करके अपलोड कर देते हैं, सो फ्रेंड्स आपका चैनल पे वहाँ पे YouTube shorts fund नहीं मिलेगा। इसके अलावा वो भी है जैसे कि आप कोई मूवी का क्लिप उठा के, किसी सीरियल का क्लिप उठा के अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर देते हैं, तो भी फ्रेंड्स आपको YouTube shorts fund का जो बोनस है वो नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब दोस्तों यहाँ पे चौथी कंडीशन क्या है, अमेरिका में क्रिएटर्स की उम्र तेरह साल होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। अन्य देश, देश या इलाके में उनकी उम्र वहाँ की वयस्कता के उम्र के बराबर या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। यानी फ्रेंड्स अमेरिका के लिए तेरह साल या उससे ज़्यादा होना चाहिए, और अन्य देशों में जैसे इंडिया वगैरह में है जो वयस्क हो जाते हैं, जो एडल्ट हो जाते हैं, जैसे कि अट्ठारह साल के ऊपर की होनी चाहिए, वो अपने देश के निर्भर के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से देश में कितने एज में लोग वयस्क हो जाते हैं। इसके अलावा है जिन क्रिएटर्स की उम्र 13 से 18 साल के बीच है उनके लिए ज़रूरी है कि उनके माता-पिता या अभिभावक शर्तें स्वीकार करें। साथ ही अगर उनके चैनल से पहले कोई एडसेंस खाता नहीं जुड़ा है तो उन्हें पेमेंट लेने के लिए एडसेंस खाता सेटअप करना होगा। यानी फ्रेंड्स मान लीजिए अगर आपकी एज 13 से 18 साल के बीच में है और आपको shorts Fund मिल गया है तो shorts Fund का पैसा पाने के लिए आपको अपने माता पिता या अभिभावक के नाम से एडसेंस अकाउंट बनाना पड़ेगा और उन्हीं के एडसेंस अकाउंट में आप shorts Fund का बोनस ले सकते हैं। इसके अलावा यह जरूरी है कि क्रिएटर्स इन से किसी देश इलाकों में रहते हैं, यानी किसी देशों में से रहते हैं। यहाँ पे बहुत सारी लिस्ट आपको देखने को मिल गई होगी। अगर आप इन देशों में रहते हैं तो आपको YouTube shorts fund दिया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक चीज और है इंपॉर्टेंट बात, ऐसे चैनल भी बोनस हासिल कर सकते हैं जो यूट्यूब पर फिलहाल कमाई नहीं कर रहे हैं, यानी यूट्यूब पार्टनर पर आ, पार्टनर कार्यक्रम के क्रिएटर्स और कई चैनल के नेटवर्क एमसीएन से जुड़े चैनल को भी यह बोनस मिल सकता है। यानी दोस्तों ये जो Shorts Fund है ना, ऐसा नहीं कि जिनका चैनल मोनेटाइज है सिर्फ उन्हीं को मिलेगा, उन यूट्यूबर्स को भी मिल सकता है जिनका चैनल मोनेटाइज नहीं है। यानी जिनका चैनल मोनेटाइज है मोनेटाइज नहीं, इससे कोई फर्क नहीं मिल पड़ने वाला, सभी यूट्यूबर्स को Shorts Fund मिल सकता है। और लास्ट में दोस्तों मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बता दूं, YouTube Shorts Fund का जो बोनस है ना, यूट्यूब की तरफ से दिया जाता है कुछ चुनिंदा यूट्यूबर्स के चैनल पे, वो यूट्यूब ही डिसाइड करता है कि किसको शॉर्ट फंड देना है और किसको नहीं देना है।
उम्मीद है फ्रेंड्स अब आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि YouTube shorts fund का बोनस है किसको मिलता है, कब मिलता है और इसको पाने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.